नमस्कार दोस्तों। काल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। काल्शियम की कमी होने पर उनके दातों को निकलने में देरी हो सकती है। काल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है। काल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकित्स हो सकता है। के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। क्योंकि vitamin D शरीर में calcium के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में vitamin D की कमी होने पर शरीर भोजन से calcium का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वज़ा से शरीर में calcium की कमी हो सकती है अगर आप calcium की कमी को पूरा करने के लिए अकेले calcium के supplements ले रहे हैं तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले calcium के supplements बेकार हैं क्योंकि vitamin D के बिना आपके शरीर में calcium का अवशोशन नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले calcium के supplements पेशाप के जरिये शरीर से बाहर निकल जाएंगे इसलिए calcium और vitamin D को एक साथ लेना जरूरी होता है पुलकेल सी capsule में calcium के साथ साथ vitamin D भी होता है इसलिए आपको vitamin D के supplements अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि पुलकेल सी capsule का उपयोग किन conditions में किया जाता है पुलकेल सी capsule का उपयोग शरीर में calcium की कमी होने पर हड्यों में fracture होने पर rheumatoid arthritis और osteoarthritis होने पर शरीर के जोडों, हड्यों वा मास्पेशियों में दर्ध होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने पर यानी नसों का दर्ध होने पर डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए औस्टियो पोरोसिस होने पर, औस्टियो मलेशिया या रिकिट्स होने पर, शरीर में नुट्रिशन की कमी होने पर, शरीर में दातों, जोडों और हड्डियों को स्वस्थ बनाये रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईयां ले रहे हैं, जैसे फेनोबार्बिटल फेनीटो इन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर पुलकेलसी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है. अब हम डिसकस करेंगे कि किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है, और किन व्यक्तियों को पुलकेलसी कैपसूल को लेने की जरूरत पड़ सकती है, जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं, और दूद, दही जैसे डेरी प्रोड़क का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं, ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों को पुलकेलसी कैपसूल को लेने की जरूरत पड़ सकती है, महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का करने के लिए और ऑस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए डॉक्तर मेनोपोस के बाद महिलाओं को भी पुलकेलसी कैपसूल को लेने की सला दे सकते हैं, अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है, क आपका डॉक्तर पुलकेलसी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है, क्योंकि स्टेरोइट दवाओं का लंबे समय तक सेवन करने से औस्टियोपोरोसिस हो सकता है, इसलिए औस्टियोपोरोसिस होने के रिस्क को कम करने के लिए भी डॉक्तर पुलकेलसी कैपसूल को लेने की स इसके अलावा किड्नी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है। अब हम डिसकस करेंगे की पुलकैलसी कैपसूल को कैसे लेना रेक्यमेंड़ होता है। पुलकैलसी कैपसूल की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको पुलकैलसी कैपसूल को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। पुलकैलसी कैपसूल को कितने समय तक लेना चाहिए। या उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए पुलकैलसी कैपसूल को डॉक्तर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। दूद में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और दूद से बने उत्पात जैसे पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको इनका सेवन पर्याप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाट कर सुबह शाम पी लेता है, तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भर्पूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भर्पूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो पुलकैल्सी कैपसूल एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में पुलकैल्सी कैपसूल की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप Pulcal C Capsule को Recommended Doge से ज्यादा Doge में लेते हैं, तो इसकी वज़ा से बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा हो सकता है, जिसको Hypercalcemia भी कहते हैं. शरीर में कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है. कुछ रिसर्च में यहाँ पाया गया है कि बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है. किट्मी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है. इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना पुलकैल सी कैपसूल को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि पुलकैल सी कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. थाइरोइड की टैबलेट और पुलकैल सी कैपसूल को एक साथ नहीं लेना चाहिए. क्योंकि थाइरोइड की टैबलेट और पुलकैल सी कैपसूल को एक साथ लेने से थाइरोइड की टैबलेट का अवशोशन कम हो सकता है. जिसकी वजह से थाइरोइड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है अगर आप थाइरोइड की टैबलेट को लेते हैं तो आपको थाइरोइड की टैबलेट और पुलकेलसी कैपसूल में 8 से लेकर 10 घंटे का गैप रखना चाहिए किडनी की कोई समस्या होने पर और किडनी में पत्री होने पर पुलकेलसी कैपसूल को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए आपको पुलकेलसी कैपसूल को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए क्योंकि कैल्शियम के साथ आइरन के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में आइरन के अवशोशन को रोक सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पुलकेलसी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं